Hello students, welcome back to my YouTube channel. जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि आज हम exercise 9.3 का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और मैंने प्रीवियस क्लास में आपको 9.2 का सारा क्वेश्चन मैंने आपको अच्छे से समझाया है। आशा करूँगी कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो चलिए हम लोग आज का लेक्चर को स्टार्ट करते हैं और एक एक क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो आपका जो क्वेश्चन नंबर वन जो है वो आपका बोल रहा है कि carry out the multiplication of the expression in each of the following pairs. यहाँ पे आप जैसा देख रहे हैं कि दो पेयर में आपका एक्सप्रेशन दिया हुआ है और हम ये भी देख रहे हैं कि ये सब जो पेयर है वो कौन सा पेयर है। ये आपका है मोनोमियल क्योंकि इसमें सिंगल टर्म्स है और ये हो जाएगा आपका बाइनोमियल क्योंकि इसमें दो टर्म्स है। तो हम लोगों को इसको क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। तो, तो इसमें आपका क्या होगा, अप्लाई होगा डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी का मतलब फोर पी जो है एक बार क्यू से मल्टीप्लाई होगा और एक बार आर से मल्टीप्लाई होगा। ठीक है, तो हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं। पहले हम लोग पहला स्टेप हमारा ये होगा, तो फोर पी इंटू क्यू हो गया प्लस फोर पी को मल्टीप्लाई करना आर से, तो फोर पी आर। अब जैसा कि हम लोग देख रहे हैं कि अगर इसमें हम लोग कैरी आउट लेते हैं, जैसा क्वेश्चन में आपका बोल रहा है कि कैरी आउट द मल्टीप्लिकेशन, तो अगर हम लोग कैरी आउट लेते हैं जो कॉमन है उसे अगर हम लोग बाहर लेते हैं तो हमारा क्वेश्चन वही आ जाएगा। जैसे इसमें इन दोनों में आप देखिए कि क्या क्या कॉमन है, पी और क्यू कॉमन है तो फोर पी कॉमन है, तो बचा क्या आपका रेस्ट, क्यू और आर बचा। अब देख रहे हैं क्वेश्चन आपका वही आ गया, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। हम लोग मल्टीप्लाई करने के बाद इस चीज़ को पाए हैं तो ये आपका आंसर हो जाएगा। ये हम लोग कैरी आउट किए तो हमारा फिर वापस सेम रिजल्ट आ गया। उसी तरह से इसे भी सॉल्व करेंगे डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी से, तो ए बी आपका मल्टीप्लाई हो जाएगा ए माइनस बी से, तो ए स्क्वायर बी हो गया और ए बी का स्क्वायर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ए प्लस बी मल्टीप्लाई करेंगे seven A square B square से, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये इसको हम लोग अगर अपना क्वेश्चन को इजी बनाने के लिए हम लोग यहाँ पे देखते हैं कि ये है दो टर्म और ये है सिंगल टर्म, तो सिंगल टर्म ना दोनों टर्म से एक एक करके वन बाय वन मल्टीप्लाई होगा, तो हम लोग ऐसे भी तो इसको लिख सकते हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ठीक है, ये हम लोग सिर्फ इसलिए किए कि हम लोग को इसको मल्टीप्लाई करने में ईजी हो। अब seven A square B square multiply होगा ए से, फिर seven A square B square आपका मल्टीप्लाई होगा बी से। तो देखिए सेवन ए ऑलरेडी यहाँ पे स्क्वायर था और ये एक ये ए मल्टीप्लाई हो गया तो ए का क्यूब हो गया, और बी स्क्वायर तो एज इट इज़ रहेगा, फिर प्लस क्योंकि यहाँ पे प्लस है, फिर सेवन मल्टीप्लाई होगा बी से तो सेवन ए स्क्वायर बी का क्यूब। अब इसमें भी आप अगर देखेंगे तो आप क्या देख रहे हैं कि सेवन ए और बी कॉमन है, तो हम लोग <clears throat> कॉमन निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, सेवन तो दोनों में कॉमन है, ये तो देख रहे हैं। अब ए जो है इसका हाईएस्ट पावर कितना है, स्क्वायर है, तो ए का स्क्वायर कॉमन हो गया और बी का भी उसी तरह हम लोग देख रहे हैं उसका हाईएस्ट पावर टू स्क्वायर है तो स्क्वायर हो गया। अब इसमें रिमेन क्या क्या बचा, इसमें एक ए बचा और इस वाले में एक बी बचा, तो ये हमारा कैरी लेने के बाद, ये हमारा कॉमन लेने के बाद ये हमारा आंसर हो जाएगा। लेकिन आपको इसमें मल्टीप्लाई करने के बाद ये सब आपका आंसर है, ठीक है। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ए का सब क्वेश्चन आपका फोर है। फोर नंबर क्वेश्चन में आपका दिया हुआ है ए स्क्वायर माइनस नाइन को मल्टीप्लाई करना है फोर ए से, तो इसमें भी सेम कंडीशन होगा, फोर एक बार मल्टीप्लाई होगा ए नाइन से और एक बार फोर ए मल्टीप्लाई होगा ए स्क्वायर से। तो हम लोग इसको ईजी बनाने के लिए हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं। अब फोर ए को मल्टीप्लाई करेंगे ए स्क्वायर से तो फोर, फोर ए क्यूब हो गया माइनस फोर नाइन जा थर्टी सिक्स और ए, उसी तरह से ये हो जाएगा। अब यहाँ पे आप देखिए कि इसको सॉल्व करने का तो ज़रूरत ही नहीं कि किसी भी टर्म को अगर हम लोग जीरो से क्या करेंगे मल्टीप्लाई करेंगे तो उसका रिजल्ट क्या आएगा, जीरो ही आएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, तो हम लोग नेक्स्ट, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग आप देखेंगे question number, question number two. तो आप देख रहे होंगे एनसीईआरटी बुक का जो क्वेश्चन नंबर टू है exercise 9.3 का, वो बहुत ईजी है, इसी के जैसा सेम है, तो वो क्वेश्चन आप खुद से सॉल्व कर लीजिएगा। लेकिन मैं क्वेश्चन नंबर थ्री, फोर और बाकी का क्वेश्चन मैं आपको अच्छे से समझाऊंगी क्योंकि वो सिंप्लीफिकेशन है, वो हो सकता है आप लोग को थोड़ा उसको समझने का ज़रूरत पड़ेगा। तो आपको अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे, हेल्पफुल लगे, तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब बिल्कुल करिए ताकि मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियो लाते रहूँगी। Okay students, bye bye.